नमस्कार, the angle में आपका स्वागत है। मैं हूं दीपाली माथुर। नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। कृषि कानूनों के खिलाफ उपवास पर बैठे किसान जिला मुख्यालयों पर दे रहे धरना। दिल्ली एनसीआर के कई रास्ते बंद। भाजपा के प्रदेश प्रभारी ने कृषि कानूनों को लेकर Congress पर साधा निशाना, कहा Congress ने कभी भी किसानों का भला नहीं किया। पंचायत चुनाव के बाद निकाय चुनाव परिणाम पर दोनों दल आमने सामने। गोविंद सिंह डोटासरा के बयान पर सतीश पूनिया ने किया पलटवार। प्रदेश में तीखे हुए सर्दी के तेवर, ठंडी हवाओं ने लोगों को घरों में दुबकने के लिए किया मजबूर। आने वाले दिनों में और तेज होगी सर्दी। केंद्र सरकार द्वारा लाए गए तीन नए कृषि कानूनों के खिलाफ किसानों का प्रदर्शन लगातार 19वें दिन भी जारी है। देश भर में सभी किसानों ने उपवास शुरू कर दिया है। किसान सिंघू बॉर्डर पर उपवास पर बैठे हैं, साथ ही सभी जिला मुख्यालयों पर धरना दे रहे हैं। राजस्थान हरियाणा बॉर्डर पर शाहजहांपुर में लगातार दूसरे दिन किसानों का धरना जारी है। वहीं दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने किसानों के समर्थन में अपना एक दिन का उपवास शुरू कर दिया है। इस मौके पर उन्होंने ट्वीट कर लोगों से अपील की कि जो जहां है वहीं से उपवास करें। जीआरएसई निर्मित फर्स्ट प्रोजेक्ट 17A stealth frigate को आज लॉन्च किया गया। ये नौसेना की ताकत में इजाफा करेगी। एक अधिकारी ने बताया, chief of defence staff general Bipin Rawat समारोह के मुख्य अतिथि होंगे। प्रोजेक्ट 17A के तहत जीआरएसई तीन अत्याधुनिक नौसेना शिप का निर्माण कर रहा है। इस प्रोजेक्ट के तहत पहले शिप को लॉन्च किया जाएगा। समुद्र में उतरने के साथ ही इसे व्यापक परीक्षण से गुजरना होगा। इन्हें पास करने के बाद ही इसे नौसेना को सौंपा जाएगा। कोरोना वायरस महामारी के कारण पहले ही रेलवे कम ट्रेनों का संचालन कर रहा है। वहीं अब रेल यातायात पर कोहरे की मार भी पड़ने लगी है। कोहरे के चलते देश के कई हिस्सों में काफी ट्रेनों को रद्द करने का फैसला लिया गया है। इसके अलावा रेलवे ने कई ट्रेनों के समय में भी बदलाव किया है। रेलवे ने तय किया कि 31 जनवरी तक इस व्यवस्था को लागू किया जाएगा। पूर्वोत्तर रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी पंकज कुमार ने बताया कि यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए 16 दिसंबर से 1 जनवरी तक कई ट्रेनों को रद्द किया जाएगा। देश में कोरोना वायरस के दैनिक मामलों में कमी आई है। पिछले 24 घंटे में कोरोना के सत्ताईस हजार इकहत्तर नए मामले सामने आए हैं। इस तरह कोरोना वायरस से संक्रमित होने वाले लोगों की संख्या अट्ठानवे लाख चौरासी हजार सौ हो गई है। वहीं इस दौरान 336 लोगों की मौत हुई है। इस तरह अब तक कुल एक लाख तिरालीस हजार तीन सौ पचपन लोगों ने वायरस से संक्रमित होकर जान गंवाई है। इस तरह देश में कोरोना वायरस से संक्रमण मुक्त होने वाले मरीजों की संख्या बढ़कर तिरानवे लाख अट्ठासी हजार एक सौ उनसठ हो गई है।
भाजपा के राजस्थान प्रभारी अरुण सिंह दो दिवसीय प्रदेश के दौरे पर हैं। अरुण सिंह ने आज प्रदेश भाजपा मुख्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अरुण सिंह ने कृषि बिलों को लेकर Congress पर निशाना साधा। किसानों की आमदनी दुगनी हो, इसके लिए प्रधानमंत्री प्रयास कर रहे हैं। चिंता की बात यह है कि विपक्ष पार्टियां, विशेष रूप से Congress, जिन्होंने किसानों को ठगा है, किसानों का फायदा नहीं किया है। विपक्षी पार्टियां किसानों पर राजनीति कर रही है। प्रधानमंत्री ने हमेशा किसानों के भले के लिए कार्य किया है। आज किसान मोदी सरकार के साथ खड़ा है। मोदी सरकार ने किसानों के खाते में सीधे पैसे ट्रांसफर किए हैं। उन्होंने कहा कि rahul gandhi ने खुद एमएसपी हटाने की बात कही थी। राजस्थान प्रभारी अरुण सिंह ने कहा कि एमएसपी थी, एमएसपी है और एमएसपी रहेगी। पंचायत चुनाव में हार जीत के बाद निकाय चुनाव परिणाम में दोनों दल आमने-सामने हो गए हैं। Congress प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने जहां कल परिणाम आने के बाद फौरन प्रेस वार्ता कर विरोधियों पर निशाना साधा, तो वहीं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने भी पलटवार किया। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष ने डोटासरा का नाम लिए बगैर निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि निकाय परिणाम Congress पार्टी के लिए बहुत खुश होने का कारण नहीं है। इसके पीछे उन्होंने दलील देते हुए कहा कि सत्ता में रहते हुए Congress कुल 50 निकायों में से मात्र 14 निकायों में ही बहुमत हासिल कर पाई है, जबकि जीते हुए 25 में से मात्र 6 विधानसभा क्षेत्रों में ही Congress को बहुमत मिला है। 19 विधानसभा क्षेत्रों में Congress की हार हुई है। प्रदेश के 12 जिलों की 50 नगर निकायों के परिणाम आ चुके हैं। निकाय चुनाव में Congress ने अपना परचम लहराया है। चुनाव परिणाम के बाद भाजपा-कांग्रेस में आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। नेता प्रतिपक्ष गुलाबचंद कटारिया ने कहा कि पार्टी को इन चुनावों में अपेक्षाकृत सफलता नहीं मिली है। उन्होंने कहा कि Congress को भी इस जीत पर घमंड नहीं करना चाहिए। Congress 33 तो भाजपा को 30 फीसदी मत मिले हैं। मतों की संख्या में ज्यादा अंतर नहीं है। प्रताप सिंह खाचरियावास ने गुलाबचंद कटारिया के बयान पर पलटवार किया। भाजपा जो किसान आंदोलन के लिए झूठ बोल रही थी, वो पकड़ा गया। प्रदेश के सरकारी स्कूलों में नवीं से बारहवीं तक के विद्यार्थियों का आंतरिक मूल्यांकन होमवर्क के आधार पर किया जाएगा। इस संबंध में माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से निर्देश जारी कर दिए गए हैं, जिसके मुताबिक बोर्ड और वार्षिक परीक्षा में विद्यार्थी का आंतरिक मूल्यांकन उसके होमवर्क के आधार पर किया जाएगा, जिसे ध्यान में रखते हुए निदेशालय ने शिक्षकों और संस्था प्रधानों को निर्देश जारी किए हैं, जिसके मुताबिक संस्था प्रधान और विषय अध्यापक को आपसी समन्वय के साथ हर विद्यार्थी के होमवर्क का रिकॉर्ड रखना अनिवार्य होगा। देश के उत्तरी इलाकों में बर्फबारी के बाद पारा शून्य के नीचे चला गया है। उत्तरी भारत के पहाड़ी क्षेत्रों में हो रही बर्फबारी ने मैदानी इलाकों में सर्दी बढ़ा दी। मरुधरा में कड़ाके की सर्दी का दौर शुरू हो गया है। पश्चिमी विक्षोभ का असर समाप्त होते ही अधिकांश हिस्सों में पारे में गिरावट दर्ज की जा रही है। मौसम विभाग के अनुसार आने वाले दिनों में सर्दी के तेवर और तीखे होने की संभावना है। जयपुर में कल के मुकाबले आज न्यूनतम तापमान चार डिग्री की गिरावट के बाद 10 पर पहुंच गया। सुबह हल्की सर्द हवाएं चलने से लोग ठिठुरने लगे। हालांकि सूरज चढ़ने के साथ ही गुनगुनी धूप निकली तो लोगों को सर्दी से राहत मिली। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें।